इस सवाल में कहा गया है कि एक बॉल को ऊपर की तरफ फेंका गया है और एयर रेजिस्टेंस प्रेजेंट है, एक constant air resistance is there. तो सवाल कह रहा है कि ऊपर जाते वक्त टाइम कम लगेगा, टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट, ऊपर जाने का टाइम और नीचे जाने के टाइम में क्या रिलेशन रहेगा, कौन सा बड़ा रहेगा या बराबर रहेगा। देखते हैं, इंटरेस्टिंग सवाल है। अगर आपने बॉल को ऊपर की तरफ फेंका है, mg का फोर्स नीचे लगेगा और जो ड्रैग फोर्स लगेगा एयर का वो भी नीचे लगेगा, दोनों फोर्स जुड़ के बड़े हो जाएंगे। नीचे की तरफ लगने वाला फोर्स बड़ा है, अगर फोर्स बड़ा है तो एक्सेलरेशन भी ज्यादा है। ये पार्टिकल कब है? जब पार्टिकल ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, और जब नीचे की तरफ आएगा तो mg तो नीचे लग ही रहा है, लेकिन नीचे आते वक्त एयर ड्रैग आपका ऊपर की तरफ लगेगा। अगर एयर ड्रैग ऊपर लगेगा, ऑब्जेक्ट को आना तो नीचे ही है, mg का जो नीचे लगने वाला फोर्स था वो घट गया है, अगर घट गया है तो एक्सेलरेशन घट गई है। तो ऊपर जाते वक्त पार्टिकल की एक्सेलरेशन ज्यादा है, जब एक्सेलरेशन ज्यादा होगी तब पार्टिकल जल्दी रुकेगा। कहने का मतलब है अगर मैं इस साइड मूव कर रहा हूं और फोर्स पीछे लग रही है तो फोर्स बड़ी है तो एक्सेलरेशन भी बड़ा होगा, और ये एक्सेलरेशन ज्यादा होगी तो मैं जल्दी रुकूंगा। यहां पर एक्सेलरेशन ज्यादा है ऊपर जाते वक्त, तो आप ये जाते वक्त जल्दी रुकेगा, माने टाइम कम लगेगा, time of ascent is less. देखते हैं कौन सा ऑप्शन है, time of ascent is less in this case. Interesting सवाल है। आप as a fact, as a fact तो क्या सिंपल, अगर ये लॉजिक आपको समझ में आता है कि फोर्स बढ़ी तो एक्सेलरेशन बढ़ा, अगर एक्सेलरेशन बढ़ा तो पार्टिकल जल्दी रुक जाएगा। इस तरीके से आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं।